कि है lock जोस्टुडेन्ट लास्ट टांप मैंने आपको एसेट बेस के बारे में बताया था अब मैंने आपका एक सोट बेश्ट वीडियो तोयार किया है एसेटवेस titration के बारे में है थिक है तो generally acid based titration में हम पढ़ेंगे कि भई हम acid based titration करते क्यों है और सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका tat prison क्या होता है हमें जब भी हम कोई topic पढ़ रहे हैं पता होना चाहिए कि उस topic करने वाले हम neutralization, indicator और theory of indicator तो हम देखने वाले हैं कि हमारा neutralization होता क्या है, indicator कैसे काम करते हैं और indicator होते क्या है, then theory of indicator हम एतीन topic इसमें cover करने वाले हैं, चलते हैं आग बढ़ते हैं, सबसे पहले हमारा titration, तो जब भी हम acid-bait titration की बात कर रहे हैं, तो सबसे पहले हैं पता हूँ जी टाट्रिशन क्या है तो टाट्रिशन क्या है A simple way of determine acid-based concentration Acid-based concentration means क्या होता है Concentration means होता है कोई आपका liquid 1 normal है या 2 normal है या 3 normal है या 4 molar है यह इसका concentration कहलाता है तो किसी भी solution का हमें concentration पता करना है तो उसका हमें पता लगाने के लिए हम क्या करते हैं टाट्रिशन करते हैं जश एक्जामपल बताता हूँ मैं आपको 1 normal SCL तो 1 normal SCL बनाने के लिए हमें जो हमारे IP में है क्या है आपका 85x in 1000 ml मतलब हमें 85 ml SCL लेना है 1000 ml तग उसको volume make-up करना है तो हमारा 1 normal SCL बनता है एकिन कई बार क्या होता है हमारा कई type की errors होते है जो determined भी, undetermined भी है मतलब जो दिखते भी है वो जो हमें नहीं पता रहते हैं ऐसे errors तो हमें पता नहीं है जैसे हमें लेना चाहिए था 85 ml लेकिन आप में लिए 84 ml कहीं पर weighing में आपका distribution हुआ, कुछ भी हुआ तो लेकिन आपका one normal solution फिर वो नहीं बनता है लेकिन उसको हम check के सिक द्वारा करते हैं titration के द्वारा करते हैं हम titration से पता लगा लेते हैं कि हमारे जो sample बना है वो one normal solution बना था जो हमने SCL वो हमारा right है या wrong है यह हम पता लगाएंगे titration से उसके बाद हमें समझना होगा neutralization क्या होता है हमारे indicators कैसे work करते हैं और indicator कैसे work करते हैं indicator क्या होते हैं यह हमें पता होना चाहिए तो सबसे पहले हम बात करते हैं neutralization की तो neutralization के लिए सबसे important चीज़ क्या है आपकी कि यह समझना हमें neutralization होता क्या है तो neutralization एक ऐसी process है जहां पर acid और base equal amount में लिया जाता है ठीक है acid और base को equal amount में लेते हैं तो वो क्या होता है आपका salt formation करता है and water का formation करता है यहाँ पर मान की चलते हैं 13.5 लेकिन अगर इसको हमें neutralize करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा equal amount में उसको क्या देना पड़ेगा base देना पड़ेगा और जैसे हम उसको equal amount में base देंगे तो उसका pH कितना पहुँच जाएगा 7 इस solution का pH पहुँच जाएगा 7 जनरली आपने देखा होगा कि हमारे stomach में acidity होती है तो हम लोग क्या करते है इनो घोल के पी लेते हैं तो इनो क्या होता है आपका salt formation होता है और एक alkaline रहता है तो वो क्या करता है आपका acid को neutralize कर देता है जैसे neutralize होता है तो आपको आराम लग जाता है अब हम इसको पढ़ लेते हैं देखिए जब हमारे acid और base आप आपसमें react करते हैं तो क्या बनाते हैं वाटर बनाते हैं और salt बनाते हैं यह जो चीज़ें बनाते हैं आपकी और उस टाइम पर हमारा pH कितना पहुँच जाएगा यह देखिए उस टाइम पर हमारा pH पहुँच जाएगा pH एक्वल टू 7 मतलब 7 तक हमारा pH पहुँच जाएगा तो एक ऐसी reaction जहांपर acid और base अमलो चार को जब हमारा आपसमें मिलाते हैं पिक्कल हमाटर मिलाते हैं बराबर हमाटर मिलाते हैं तो हमारा pH कहां तक पहुच जाएगा उस पॉइंट पर वो सॉलूशन क्या होता है न्यूटलाइज हो जाता है न्यूटलाइज मितलब पिएज 7 पहुच गया हो पिएज 7 किसका रहता है आपका water का एज 2 ओ water का pH कितना रहता है 7 तो 7 तक आपका पहुचा देता है जैसे एक जमपल देख लेते हैं हम लोग a strong acid strong acid और नवह क्यादा है इन दोनों को जब हम अपस करते हैं ने स्टू हमारा salt है हुच पर एश टू वाटर है अब बात करते हैं मे क्या होते हैं आपके indicator जैसे हमारे Luxury गाडियों में लगे रहते हैं indicator आपने right side cup indicator जलाया है मतलब हमें right side जाना है left side का indicator जलाया मतलब हमें left side जाना है यहाँ पर indicator का मतलब है जो हमें indicate करे क्या indicate करे कि इस point में हमारी reaction complete हो गई है वो कैसे करता है color change करकर जिस point पर reaction complete होती है indicator अपने आपका color change करकर हमें बता देता है कि हमारी reaction complete हो गई उस point को हम लोग note down कर लेते हैं अब जब हम इस solution की बात करते हैं तो आपको solution में देखा होगा अगर जब इसमें आपका यह रहेगा पहले colorless कैसा रहेगा? colorless water जैसा, कोई color नहीं रहेगा जैसे हमें इसमें indicator मिला देते हैं तो भी यह colorless ही रहता है लेकिन जैसे हमने उसमें tetrand मिलाना start किया और tetrand मिलाते रहेंगे जिस point पर reaction complete होगी जिस point पर reaction कौन सी reaction scl पिलस nao h यह आपस में react कर रहे हैं लेकिन जिस point पर neutralization होना है वो point हमें बताएगा कौन आपका indicator और जैसे हमें इसमें tetrand मिलाना start करेंगे tetrand मिलता जाएगा और जिस point पर आपकी reaction complete हो जाएगी उस time पर आपका color change होगा उसको हम reading को वहाँ पर note कर लेंगे और reading से हम पता लगा लेंगे कि आपका जो quantity है उसका strength कितनी है one normal, two normal कितनी strength है फिर से हम बात करते हैं indicator इस पर हमाई reaction complete हो जाती है उसको बोलते हैं end point the point at which complete neutralization is achieved is called end point ऐसा point जिस point पर हमाई reaction क्यों हो गई complete हो गई कौन सी reaction reaction है आपकी example के तोर पर scl plus nao h यह reaction करा रहे हैं लेकिन हमें नहीं पता कि scl कितने amount में है ax हमें नहीं पता हम आप इसमें nao h मिलाना start करते हैं तो कितना nao h मिलाना हमें भी नहीं पता है तो हम धीर धीरे मिलाना start करते हैं और जैसी यह reaction complete हो जाती है कौनसी reaction neutralization reaction अब indicator को कैसी पता चल रहा है कि हमें उसी point पर color change करना है यह बहुत बड़ा question था कि इंडिकेटर को कैसे पर चल ला है कि हैं उस point पर color change करना है जो हो रही है वो अपने जैसी हो रही है लेकिन indicator को कैसे पर चल आ तो इसके लिए हमारे पास दो scientist आए एक पहले थे हमारे ओस्ट वार्ड तो ओस्ट वार्ड ने एक theory produce की ओस्ट वार्ड ने बताया कि कैसे indicator work करता है उन्होंने बताया कि जैसे indicator है indicator को उन्होंने बोला ये weak acid और weak base होते हैं इंडिकेटर are weak acid and weak base जब अब ये unionized form में रहेंगे unionized form unionized form क्या कहलाता है आपका जैसे कि आपका SCL ये आपका unionized form है ये ionized नहीं हुआ है अब इसको अगर हमां ionized करते हैं तो H positive और CL negative इसमें क्या हो जाता है unionized हो जाता है उनके according जो भी आपके indicator है वो weak acid weak base है और जब unionized form में रहते हैं तो ये कैसे रहते हैं colorless कोई color नहीं रहता है उसमें और जैसे ये unionized हो जाते हैं तो ये क्या हमें produce करते हैं color produce करते हैं फिर question उठा कि भई अब unionized form में colorless हो गए unionized में colorful हो गए लेकिन indicator को कैसे जिस point पर end point हुआ उसी point पर वो dissociate हो रहा है ऐसा क्यों हो रहा है तो उसके लिए आंगे आया common iron effect common iron effect common iron effect क्या किलाता है जब भी किसी solution में आपके पास दो solution है आपके पास दो solution है ठीक है इसमें इसी में आपके two solution है तो सबसे सबसे पहले आपने इसमें क्या मिलाया scl ठीक है scl मिलाने के बाद आपने इसी में मिला दिया indicator h i n ठीक है h i n मिला दिया हमने indicator मतलब acidic indicator मिला दिया तो इसमें हमने देखिए कौनसा iron common है आपका hydrogen iron common है according to common iron effect जो large concentration में होगा मतलब यहां पर scl मानके चलते हैं 50 ml है ठीक है और जो h i n है आपका indicator है वो आपका five drop है ठीक है तो large concentration में होगा large amount में होगा ज़्यादा मात्रा में होगा वो small जो कम मात्रा में होगा उसके dissociation को suppress कर देता है मतलब उसके dissociation को रोग देता है उसको dissociate नहीं होने देता उसको ionize नहीं होने देता कब तक ionize नहीं होने देगा जब तक की वो पूरा का पूरा present है अब उसके बाद क्या होता है हम इसमें nao h मिलाना start करते हैं और जैसे हमने nao h मिलाना start किया तो यह क्या होता है आपका neutralization process start कारट हो जाती है एक टाइम पर एन्यूवैश पूरे के पूरेश एझेल को नियूटिलाइच करता है मतलब सब में कर देदा और जैसी आपके счал खतम हो जाता है पूरा क्या हो गया क्या हो गया ? क्यों सबसे पहले हम एक टेस्ट कर रहे हैं जहां पर हमारा ब्यूरेट में आपका ब्यूरेट में आपका एन्यू एच है और कॉनिकल फ्लास में क्या आपका एच तो अब क्या आपका देखिए यहां पर एच सी एल इसका फॉर्मला है ऐच सी एल इसमें कुछ ड्रॉप मिला दी हमने किसके फिनॉप्तिलीं इंडिकेटर के इसकी मैंने ड्रॉप मिला है फाइब ड्रॉप अल्ली ठीक है इसको मान के चलती हम टैने मेल हैं ठीक है यह यह मतलब ज्यादा indicator भी मिला हुआ है H I N अब इन दोरों में H I N क्या हो गया आपका common हो गया और जैसी common हो गया आप उपर से हम क्या मिलाने start करें इसमें NaOH और जैसी हमें इसमें NaOH मिलाएंगे तो reaction होगी आपकी S C L पिलस NaOH तो क्या बनता जाएगा आपका Na C L पिलस H 2 O यह आपका बनना start हो गया जैसे जैसे हम NaOH बनना start करेंगे यहाँ पर एवाली reaction होना start हो जाएगी जितने भी इसको S C L चाहिए है उसको provide हो जाएगे यहाँ common हैंट की बज़े से आपका H I N dissociate नहीं होगा जब तक डिसोसेट नहीं होगा जब तक कि आपका large S C L present है और जैसे S C L आपका पूरा consume हो जाएगा तो आपका H I N आपका release हो जाएगा इंडिकेटर जो होते हैं आपके एउन डिसोसेट फॉर्म में कैसे रहते हैं colorless और जैसे डिसोसेट मतलब ionize हो जाते हैं तो हमें क्या provide करते हैं color provide करते हैं और जैसे आपका NOH आप S C L में बनाना start करोगे तो क्या होगा आपका एरेक्शन complete हो जाएगी तो NOH S C L मिलके आपका N A C L बना लेंगे और जैसे आपका N A C L बन जाएगा पूरा S C L आपका consume हो जाएगा पूरा S C L आपका neutralize हो जाएगा तब क्या आजाएगा आपका H I N क्या होगा आपका dissociate हो जाएगा ionized हो जाएगा जैसे ionized होगा तो हमें क्या मिल जाएगा एक color मिल जाएगा तो हम यहाँ पर reading note कर लेंगे कि हमारा 13.5 पर reading आई है जिस पॉइंट पर हमारा पूरा-पूरा S C L जो था वो neutralize हो चुगा था हाई ओप आपको यह पूरी थियोरी समय में आई होगी कि what is the indicator what is the neutralization reaction what is the titration and how to work indicator thank you